Hello everyone, welcome to Surya nursing academy. This is Virendra Chaudhary. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज पाँच मई के Current affairs और छः मई के Current affairs भी आज अपलोड कर दिए जाएंगे। तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमी डे कब सेलिब्रेट किया गया, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान किस दिन मनाया गया? तो ये दो मई को सेलिब्रेट किया गया और दो मई को आप जैसा जानते हैं ट्यूना डे भी होता है। ट्यूना एक मछली का प्रकार है। और अगर अंतर्राष्ट्रीय खगोल विज्ञान की बात हो रही है तो एक मिशन याद आप और रखिए, एक्सपीडिशन 62। एक्सपीडिशन 62 क्या है? इसमें अंतरिक्ष यात्री एक सोयूज रॉकेट, जो सोयूज रॉकेट रसिया का है, जिसमें बैठ के इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन गए थे। और एक लॉन्ग मार्च रॉकेट होता है जो चाइना का है, और भारत का जो रॉकेट होते हैं वो पीएसएलवी और जीएसएलवी है। और एक मिशन और चल रहा है, Indian Institute of Astronomy Physics, जो पुणे में है, और इसरो मिलकर एक नेत्र नाम के प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है सेकंड मई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी केसर का प्रकार है जो कश्मीर में उत्पादित किया जाता है, यानी कि कश्मीर में उत्पादित होने वाले केसर का कौन सा इनमें से टाइप है? लच्छा सेफ्रन, सेफ्रन केसर को बोलते हैं, लच्छा, मोगरा और गुच्छी। तो ये तीनों ही प्रकार के केसर का उत्पादन कश्मीर में किया जाता है। और कश्मीर में भारत का 90% केसर उत्पादित किया जाता है, जो पूरे विश्व में दूसरे नंबर पे है। और विश्व में सबसे ज़्यादा केसर उत्पादन ईरान में किया जाता है। और जीआई टैग की बात है, अभी इसी कश्मीर की जो केसर है उसको जीआई टैग प्राप्त हुआ था। तो एक दो जीआई टैग आपको जैसे मैंने पहले बताया था और याद रखने हैं। गोरखपुर के टेराकोटा को जीआई टैग मिला है, और मणिपुर का चाक हाओ चावल जो ब्लैक राइस है, काला चावल है, उसको जीआई टैग मिला है। और एक गोवा की मिर्च है खोला, उसको भी जीआई टैग प्राप्त हुआ है। तो आपको ये जीआई टैग याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीरज धवन को हाल ही में किस बैंक के रिस्क ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया है? तो नीरज बैंक को अभी यस बैंक के रिस्क ऑफिसर के रूप में, जोखिम अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। और यस बैंक के जो कार्यकारी अध्यक्ष वो कौन है? प्रशांत कुमार। यस बैंक हाल ही में घोटालों के कारण काफ़ी चर्चा में रहा था। और एक दो जैसे ये एक्सिस बैंक, उसके सीएमडी और सी सीईओ याद रखने आप, अमिताभ चौधरी। फेडरल बैंक के हैं श्याम श्रीनिवास, और आईसीआईसीआई बैंक के हैं संदीप बख्शी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब की बार वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम की थीम क्या थी? What is the theme of the World Press Freedom Day? तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस हर वर्ष तीन मई को यूएन द्वारा मनाया जाता है और इस बार इसकी थीम थी journalism without fear and favour, यानी कि जो पत्रकारिता है वो बिना किसी डर और बिना किसी पैसे के होनी चाहिए। विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस की बात हो रही है तो ये जो इंडेक्स है ये रिपोर्ट्स विदाउट बॉर्डर्स द्वारा जारी किया जाता है, जिसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। और इंडिया में इसकी रैंक कौन सी थी? तो अब की बार इंडिया की रैंक 142 यानी कि 142 थी, जो पिछले वर्ष से अब की बार हम दो अंक डाउन गए हैं। पिछले वर्ष ये 140 थी और अब की बार 142 और फर्स्ट पे था नॉर्वे। तो इस पे अभी प्रकाश जी जावड़ेकर ने थोड़ा यह भी बोला था कि इसकी हम जांच करवाएंगे क्योंकि भारत में पूरी तरह से प्रेस है जो स्वतंत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला कौन सा राज्य है जो अपने लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा सुरक्षा प्रदान करने वाला पहला राज्य बनेगा? तो यह भारत का पहला राज्य होगा जो है महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र पहला राज्य होगा जो लोगों को मुफ्त और कैशलेस बीमा सुरक्षा प्रदान करेगा। और महाराष्ट्र में एक बंदरगाह भी बन रहा है जिसका नाम है वधावन। वधावन बंदरगाह महाराष्ट्र में बन रहा है, जो भारत का तेरहवां मेजर पोर्ट होगा। और महाराष्ट्र के जो central Mumbai central railway station है उसका नाम बदलकर नाना शेख नाना शंकर शेठ टर्मिनस रख दिया गया है। और नाना शंकर सेठ टर्मिनस एक पहला रेलवे स्टेशन था जिसको ईट राइट ईट राइट का दर्जा मिला था, जो एफ एस एस ए आई द्वारा प्रदान किया जाता है। एफ एस एस ए आई क्या है? Food safety and security authority of India, food safety and standard authority of India. इनके द्वारा ईट राइट का दर्जा नाना शंकर सेठ टर्मिनस को दिया गया, जिसका पहले नाम मुंबई टर्मिनस था, Mumbai central terminus. Next question है, हाल ही में आईसीसी के द्वारा टेस्ट टेस्ट रैंकिंग जारी की गई जिसमें भारत ने अपनी फर्स्ट पोजीशन को गंवा दिया है। तो भारत किस वर्ष से इस आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में प्रथम स्थान पे था? तो भारत अक्टूबर 2016 से आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में प्रथम स्थान पे था। और अब प्रथम स्थान पे कौन है? तो अभी प्रथम स्थान पे ऑस्ट्रेलिया और सेकंड पे न्यूजीलैंड और तीसरे नंबर पर भारत है। आईसीसी का मुख्यालय दुबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन से बैंक ने एक सॉन्ग रिलीज़ किया है जिसका टाइटल है हम हार नहीं मानेंगे? तो यह बैंक कौन सा है? तो एचडीएफसी बैंक ने अभी हम हार नहीं मानेंगे शीर्षक से गीत जारी किया गया है और इस गीत के जो संगीतकार हैं वो है ए आर रहमान और इस गीत को लिखा है प्रसून जोशी ने। तो लेखक प्रसून जोशी और संगीतकार ए आर रहमान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राज्य बन गया है यह देश का पहला राज्य है जो मिड डे मील राशन प्रदान कर देगा? यानी भारत का पहला राज्य है जो मिड डे मील राशन प्रदान करेगा। तो मध्य प्रदेश भारत का पहला राज्य है जो मिड डे मील राशन प्रदान करेगा। ये पहला राज्य है जो मिड डे मील राशन प्रदान करेगा, वरना केरल ऐसा पहला राज्य था जो मिड डे मील की होम डिलीवरी कर रहा था, वो राशन नहीं दे रहे थे, वो होम डिलीवरी कर रहे थे मिड डे मील की। लेकिन मध्य प्रदेश अब सरकार कह रही है कि हम राशन आपको देंगे और आप अपना जो खाना है वो घर पे बना सकते हैं। तो ये मध्य प्रदेश सरकार ने किया है। मध्य प्रदेश सरकार की एक दो योजना है, जैसे मिशन शक्ति। मिशन शक्ति के अंतर्गत वहाँ की महिलाएँ अपने घर में मास्क बना सकती है और सरकार उनसे वो मास्क खरीदेगी। और एक है जल अमृत योजना। अमृत योजना में ये अपने नागरिकों की जो इम्यूनिटी पावर है उसको बढ़ाने के लिए एक त्रिकुट चूर्ण का निर्माण कर रहे हैं, तो ये भी याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, How many new mandis were added to the e NAM platform from seven state? तो सात राज्यों की कितनी मंडियों को राष्ट्रीय कृषि बाजार से जोड़ा गया है, यानी कि नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट से जोड़ा गया है। तो सात राज्यों की दो सौ नई मंडियों को अभी नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट से जोड़ा गया है और अब ये कुल मंडियों की संख्या सात सौ पिचासी हो गई है। तो सात स्टेट की हाल ही में दो सौ नई मंडियों को इसमें जोड़ा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के ब्राज़ील में नए एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? भारत के भारत के अगले राजदूत ब्राज़ील में कौन होंगे? तो सुरेश के रेड्डी ब्राज़ील में भारत के अगले राजदूत नियुक्त किए गए हैं और ब्राज़ील की राजधानी ब्राज़ीलिया है और वहाँ के राष्ट्रपति बोल्सोनारो हैं, जो अब की बार गणतंत्र दिवस पे भारत के विशेष अतिथि थे। तो ये थे आज के क्वेश्चन। आई होप आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। Thank you so very much. Day have a great day.